Good morning class one. Okay, now we have already done our exercise 4B. हमने अपनी 4B exercise complete कर ली थी जिसमें हमने अबैकस से नंबर निकालना सीखा था, राइट, है ना? और हमने सीखा था what comes after, between and before, किसी नंबर के आगे, पीछे और बीच में कौन से नंबर आते हैं। ओके, अब हम अपनी एक्सरसाइज में सीखेंगे आ, ये पता करना कि कौन सा नंबर किस नंबर से कितना बड़ा होता है, है ना, कौन सा नंबर बड़ा होता है, सॉरी, ठीक है ना। हमको सिर्फ ये पता करना है कि कौन सा नंबर बड़ा होता है। अगर आपको दो नंबर दिए हुए हैं तो आपको पता करना होगा कौन सा नंबर बड़ा है और उसमें से कौन सा नंबर छोटा है। या आपको फोर फाइव नंबर्स दिए हुए हैं तो आपको ये पता करना आना चाहिए कि उसमें सबसे छोटा नंबर कौन सा है और सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, ठीक है। अगर आपको काउंटिंग याद है, अगर आपको काउंटिंग अच्छी तरह से याद है तो आप बहुत ईजीली इसको कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि अब देखिए यहाँ पे ट्वेंटी है एंड फोर्टी है, ठीक है, ट्वेंटी है एंड फोर्टी है, तो इन दोनों में से कौन सा नंबर बड़ा है? फोर्टी बड़ा है। लेकिन इसको आ, आपको शो करने के लिए आपको तीन साइंस यूज करने पड़ते हैं। वो तीन साइन मैं बताता हूँ कैसा होता है। एक साइन होता है ऐसा, ऐसा, ठीक है, एक होता है ऐसा, और एक होता है इक्वल टू का साइन, ठीक है। अब ये साइंस हम लगाते कैसे हैं? ये जहां पे भी ये साइन का देखो, ये साइन का मुंह है, ये मुंह खुला हुआ है, ये मुंह बंद है, ठीक है। यहाँ पे देखो मुंह बंद है, यहाँ पे मुंह खुला हुआ है, यहाँ पे क्या है, मुंह बंद है, यहाँ पे देखो मुंह खुला हुआ है इसका, है ना, मुंह खुला हुआ है पूरा। तो जब भी जो खुला हुआ साइड है, जो ये वाला साइड है खुला हुआ साइड, ये हमेशा अब बड़े वाले नंबर की तरफ होगा। अगर बड़ा वाला नंबर राइट में है तो ऐसे साइन लगाएंगे, अगर बड़ा वाला नंबर इस तरफ है तो मुंह इस तरफ खुला हुआ होगा, ठीक है, खुला हुआ मुंह इस तरफ। और अगर दोनों तरफ बराबर नंबर हैं तो ये दोनों तरफ इक्वल टू, ठीक है। अब मैं आपको साइन बना के बताता हूं, आपको तब समझ में आएगा। देखिए अब जैसे ट्वेंटी और फोर्टी में फोर्टी बड़ा है तो ये साइन ऐसे लगेगा, ये बड़ा नंबर है तो ये खुला हुआ मुंह इस तरफ और बंद वाला इस तरफ, ठीक है। अब यहाँ पे देखो सेवेंटी सिक्स है और थर्टी नाइन है, ठीक है, तो सेवेंटी सिक्स थर्टी नाइन से बड़ा है, सेवेंटी सिक्स बड़ा है तो मुंह इस तरफ आएगा, ठीक है। आई बात समझ में? अब एक छोटी सी मैं आपको ट्रिक बताता हूं जिससे पता चलता है कि बड़ा नंबर कौन सा है और छोटा नंबर कौन सा है, ठीक है। अगर आपको केवल वन टू नाइन तक भी गिनती आती है ना तो भी हम पता कर सकते हैं कि कौन सा बड़ा नंबर है कौन सा छोटा नंबर है। मैं बताता हूं कैसे। जैसे सपोज करो यहाँ पे नंबर है फोर्टी टू और यहाँ पे है फोर्टीन है, ठीक है। अब हम इसमें फर्स्ट नंबर देखेंगे, लेफ्ट साइड से फर्स्ट नंबर, लेफ्ट साइड से फर्स्ट नंबर मतलब यहाँ पे देखो क्या है फर्स्ट नंबर फोर और यहाँ पे क्या है वन। अच्छा फोर बड़ा कि वन बड़ा? फोर बड़ा तो ये नंबर बड़ा हो गया।
अब सपोज करो यहाँ पे दूसरे नंबर में देखते हैं, ये टू नंबर्स हैं, ये टू नंबर्स हैं, इसमें पहला नंबर क्या है? वन, और यहाँ पे क्या है? फाइव। तो फाइव तो वन से बड़ा होता है, तो मतलब ये वाला नंबर बड़ा हो गया। और मैंने निशान कैसे लगाया देखो, जो बड़ा नंबर है फोर्टी टू बड़ा नंबर था तो ये मुंह इस तरफ खुला हुआ है, यहाँ पे फिफ्टी टू बड़ा था तो ये मुंह इस तरफ खुला हुआ है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे है सिक्सटी एंड सिक्सटी, यहाँ पे भी सिक्स है, यहाँ पे भी सिक्स है, यहाँ पे ज़ीरो है, यहाँ पे भी ज़ीरो है, तो हम क्या करेंगे, इक्वल टू का निशान लगा देंगे इस तरीके से। ओके, ठीक है। सपोज करो यहाँ पे क्या है, thirty seven and seventy three, पहला नंबर क्या है थ्री, यहाँ पे पहला नंबर क्या है सेवन, तो सेवन थ्री से बड़ा होता है तो हम ये वाला नंबर बड़ा मानेंगे और इसका निशान इस तरीके से लगाएंगे। अब यहाँ पे देखो ये है नाइन, ये भी है नाइन। अब क्या करेंगे, अब हम दूसरा नंबर देखेंगे, यहाँ पे है टू, यहाँ पे है टू, दोनों सेम नंबर हैं, इसको इस तरीके से करेंगे। तो आपके पास इसमें तीन तरीके की सिचुएशन आती हैं। देखो पहली सिचुएशन ऐसी होती है कि जो पहला नंबर है उसी से पता चल जाए। कैसे? पहला नंबर वन, दूसरा नंबर टू, यहाँ पे टू है तो टू वन से बड़ा होगा, ये निशान यूं लग जाएगा। अब सपोज करो पहला नंबर सेम है, ठीक है, यहाँ पे भी वन है और यहाँ पे भी वन है। अब कैसे पता करेंगे कौन सा नंबर बड़ा कौन सा नंबर छोटा? जब पहले दोनों नंबर बराबर होते हैं तो फिर हम दूसरा नंबर देखेंगे। चलो ये दोनों बराबर हो गए, ओके। अब यहाँ पे देखते हैं ये क्या है, थ्री और ये है सेवन, और थ्री और सेवन में से कौन बड़ा, सेवन बड़ा, तो ये ऐसे बड़ा हो गया। और अगर ऐसा हो कि दोनों ही नंबर सेम हो तो क्या होगा, जैसे कि ये पहला नंबर क्या है वन, दूसरा नंबर क्या है वन, सेम सेम हो गए। अब क्या करेंगे, सेम सेम हो जाए हो जाएंगे तो क्या करते हैं हम दूसरे नंबर पे देखते हैं, दूसरा नंबर थ्री, यहाँ पे भी थ्री, दोनों बिल्कुल बराबर हैं तो यहाँ पे हम इक्वल टू का निशान लगा देंगे। आया समझ में? इस तरीके से आपको ग्रेटर और लेसर आपको करने हैं। ओके ना उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू में क्या है, आपको है ना फाइव सिक्स नंबर्स दिए हुए हैं, सिक्स नंबर्स दिए हुए हैं, उसमें से आपको सबसे छोटे नंबर पे राइट का टिक लगाना है और जो सबसे बड़ा नंबर है उस पर क्रॉस का टिक लगाना है। ओके, करके देखें। अब इसमें से पहले हम सबसे छोटा नंबर ढूंढेंगे। सबसे छोटा नंबर कौन सा है, जैसे ये नंबर्स दिए हुए हैं twenty, thirty, fourteen, nineteen, seventy three और थर्टी सेवन। तो इसमें सबसे छोटा नंबर कौन सा है, सबसे छोटा नंबर है फोर्टीन, तो फोर्टीन पे हम करेंगे टिक। और फिर हम ढूंढेंगे सबसे बड़ा नंबर। सबसे बड़ा नंबर इसमें कौन सा है, सेवेंटी थ्री, यहाँ पे हम करेंगे क्रॉस। सबसे छोटे नंबर पे टिक, सबसे बड़े नंबर पे क्रॉस। अब यहाँ पे देखिए sixteen, eighty one, forty three, seventy three, thirty seven and sixty two. इसमें से सबसे छोटा नंबर कौन सा है, सिक्सटीन, इस पे करेंगे टिक। और इनमें से सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, सेवन एटी वन, इस पे करेंगे हम क्रॉस, ऐसे, ठीक है। अब यहाँ पे देखो सबसे छोटा नंबर sixty one, eighty one, twenty six, ninety two, fifty one और थर्टी सेवन में से सबसे छोटा है ट्वेंटी सिक्स, टिक, ठीक है। सबसे बड़ा नंबर 92, इस पे करेंगे क्रॉस। ऐसे करना है आपको। तो इसी बेस पे आपकी एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज 4C। यहाँ देखिए, यहाँ पे आपको दो दो नंबर्स दिए हुए हैं, ठीक है। आपको ये निशान लगाने हैं जो मैंने आपको बताया था ना, greater lesser and equal to. जो भी बड़ा हो, जो जिस तरफ बड़ा नंबर होगा उस तरफ निशान का मुंह खुला हुआ होगा। ओके, इसी तरीके से आपको इन सब में ग्रेटर, लेसर या इक्वल टू का निशान लगाना है। ओके, उसके बाद आपको ये करना है, 6 नंबर्स दिए हुए हैं, जो सबसे छोटा नंबर होगा इनमें से उस पर आप ऐसे राइट का टिक लगाएंगे, ठीक है, और जो सबसे बड़ा नंबर इनमें से आपको मिलेगा उस पर आप क्रॉस लगाएंगे। ओके, उसी तरीके से ये आप एक्सरसाइज कंप्लीट करेंगे। तो आपका आज का असाइनमेंट ये है, आपको करनी है self practice 4C, question number 1 and question number 2 book में करके आप मुझे इसकी फ़ोटो भेजिए एंड कल हम इसकी लास्ट एक्सरसाइज करेंगे which is exercise 4D। Okay class, thank you.